स्वागत है दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों बड़ी खुशखबरी C I S F fireman के तरफ से निकल कर आ रही है, जो कि ग्यारह सौ उनचास पोस्ट के लिए जो फिजिकल डेट था हमारा वो रिलीज कर दिया गया है। आपका सेंटर इकतालीस जगह आपका सेंटर बनाया गया है और किन राज्यों का कहाँ सेंटर दिया गया है सभी मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। टोटल मैं आपको प्रूफ के साथ मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और आपका जो एडमिट कार्ड है C I S F fireman का, वो इसी मंथ यानी अगस्त के लास्ट वीक यानी 20 अगस्त के बाद आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। और आपका जो फिजिकल डेट है करीब 10 के बाद यानी 12, ग्यारह, 13 यानी इसी 10 के बाद से आपका फिजिकल भी स्टार्ट हो जाएगा C I S F fireman का। तो मैं सभी चीज़ पर आपको डिस्कस करने वाला हूँ, सभी चीज़ आपको बताने वाला हूँ। और सबसे पहले एडमिट कार्ड आएगा तो आपको इसी चैनल पर अपलोड करके बताया जाएगा, सबसे फास्ट अपडेट दिया जाता है इस चैनल पर। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी पता चल सके कि C I S F fireman का एडमिट कार्ड कब रिलीज़ किया जाएगा और सेंटर कहाँ-कहाँ रिलीज किया गया है, कहाँ-कहाँ दिया गया है। और हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। अगर कुछ भी आपको डाउट है तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड कर सकते हैं या हमें पर्सनल भी भेज सकते हैं, आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको मैं बता देता हूं कि मैं इस आपको प्रूफ के साथ ही दिखाने वाला हूं। तो मैं सीधा चलता हूं पीडीएफ की ओर, मैं आपको पीडीएफ ओपन करके दिखा देता हूं क्या-क्या वहां पीडीएफ में दिया गया है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग हमारे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, सी I S F का जो कि नोटिफिकेशन एक आया है सी I S F के तरफ से, वो आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे होंगे। तो चलिए इस पीडीएफ को मैं ओपन कर लिया हूं और मैं आपको अच्छी तरीके से बता देता हूं। देखिए इसमें साफ-साफ लिखा गया है, देख सकते हैं आप लोग, जो कि हमारा फॉर्म 2021 में भराया गया था सी I S F का। तो इसमें देखिए इसमें क्या दे रखा है, एक जो डेट था हमारा इक्कीस दो एक दो हज़ार बाईस।
देखिए CISF के तरफ से ये नोटिफिकेशन को जारी किया गया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल गृह मंत्रालय के तरफ से ये भर्तियां निकलती है। यहाँ पर भी आप लोग जैसा कि देख सकते हैं, ये कोई भी फेक नहीं है, आप लोग को भी ये पता होगा। और नीचे भी आ, आ जाते हैं तो देख लीजिए P P E T P S T at respect, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर भी आप लोग जैसे देख रहे हैं सितंबर, अगस्त एंड सितंबर, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। और देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी आप लोग जैसा कि देख रहे होंगे, देखिए आप लोग को अच्छी तरह तरीका से दिख रहा होगा, इकतालीस C I S F unit आर्टेंटिवली, यानी कि इकतालीस सेंटर CISF का बनाया गया है आपका, जहां फिजिकल होगा टोटली इकतालीस सेंटर बनाया गया है। तो इकतालीस सेंटर कौन क्या है आपको मैं अभी इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो छोड़कर बिल्कुल भी मत जाइएगा, वरना आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। तो जैसा मैंने आपको बोला था कि मैं आपको सेंटर भी दिखाने वाला हूं, किस स्टेट का कहां पर सेंटर और कितने सेंटर बनाए गए हैं, तो मैं आपको वो सेंटर भी डिस्कस करने वाला हूं इस इसी वीडियो में। तो देखिए जैसा कि बिहार और झारखंड का जो है वो टोटली सात सेंटर बनाए गए हैं। पहला बरौनी का है, देखिए जैसा कि आप लोग को दिख रहा होगा, मैं यहाँ पर हेडलाइट भी कर देता हूँ, देख लीजिए। पहला जो है बरौनी है आपका, बिहार और झारखंड के जितने भी कैंडिडेट आते हैं आपका बरौनी में होगा। दूसरा आपका कहलगांव में होगा, तीसरा बोकारो है, चौथा धनबाद है और पांचवा आपका एच ई सी रांची है और सेकेंड आर बी रांची है और सातवां जो है एन टी पी सी बाढ़ है, बाढ़ में आपका फिजिकल होगा। तो टोटली बिहार और झारखंड के कैंडिडेट का सात जगह फिजिकल होने वाला है CISF फायरमैन का। तो चलते हैं दूसरे स्टेट की ओर और, उन स्टेट का कहाँ पर सेंटर होने वाला वो भी मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो कोलकाता का जो भी है, Andaman and Nicobar Island, Sikkim, Orissa and West Bengal, तो इतने स्टेट का यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। उतना बोलने का टाइम नहीं है हमारे पास, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आप अपना देख लीजिएगा। और दूसरा है साउथ सेक्टर, यानी कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, तमिलनाडु एंड तेलंगाना। तो तो इन स्टेट का देखिए यहाँ पर इन जगहों पर आपका फिजिकल होने वाला है। तो अपना देख लीजिए स्टेट का किस जगह पर होने वाला है, या फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वैसे मैं इस पीडीएफ को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से जाकर अच्छी तरीक़ा से डाउनलोड करके देख सकते हैं। और ला और देखिए वेस्ट सेक्टर यानी महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, दादर एंड नागर हवेली एंड दामन एंड दीव, तो इन जगहों का जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मुंबई, नासिक, बड़ोदरा, देवास, इन जगह आपका फिजिकल कंडक्ट कराया जाएगा CISF के तरफ से।
और कुछ सेंटर बच गए हैं तो मैं वो भी सेंटर इस वीडियो में डिस्कस कर देना चाहता हूं दोस्तों, ताकि आपको कुछ भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो देखिए एनसीआर सेक्टर की मैं बात कर लेता हूं दोस्तों, जो कि दिल्ली, उत्तर प्रदेश एंड उत्तराखंड का जो भी कैंडिडेट आते हैं, इन सभी स्टेट के जो भी कैंडिडेट हैं उनका सेंटर CISF का इन्हीं सेंटर पर कंडक्ट कराया जाएगा। आप लोग अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उतना बोलने का हमारे पास टाइम नहीं है, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इन्हीं जगह आपका इस स्टेट का सेंटर पड़ने वाला है। तो दोस्तों अभी तक हमारा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, और सबसे पहले अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी CISF फायरमैन का एडमिट कार्ड रिलीज होगा सबसे पहले इसी चैनल पर आपको अपलोड किया जाएगा वीडियो। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।